चलिए जी स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के नाम से फैमिली का फर्स्ट लेक्चर। अगर मैं आपसे बात करूं बहुत ही सिंपल वर्ड्स में तो भाई this is all about your paper two, सही है, पेपर टू है आपका और इसकी भी वेटेज वही है एएस के हवाले से जो हमारी पेपर वन के हवाले की थी, ठीक है, सिमिलर वेटेज है पेपर वन पेपर टू की, ठीक है, और मार्क्स एंड टाइम ड्यूरेशन भी सिमिलर है, ठीक है। आपका ये सिक्सटी मार्क्स का पेपर होगा जो कि आपने नाइन्टी मिनट्स में अटेम्प्ट करना होगा, ठीक है। तो हमारी स्ट्रेटजी, टाइम मैनेजमेंट सब कुछ वही रहेगा जो पेपर वन के हवाले से, ठीक है जी। ये तो हमारा एक छोटा सा अंडरस्टैंडिंग हो गई कॉन्सेप्ट के हवाले से जो जो हम पढ़ने जा रहे हैं। Let's start the things. अब हम चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। अब मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा ताकि आप लोगों को समझ में आए। हम सोसाइटी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखिए जी, सोसाइटी जो होती है ना वो बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशन से मिलकर बनती है। Society is made up of multiple social institutions, यानी कि सोसाइटी एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, जैसे कि फैमिली हो गया। फैमिली एक ऐसा सोशल इंस्टीट्यूशन है जो कि बहुत ही प्राइमरी इंस्टीट्यूशन कंसिडर किया जाता है, जिसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है सोसाइटी के अंदर, ठीक है। यानी कि जो जिसके बगैर सोसाइटी की एग्जिस्टेंस का फैसला ही नहीं हो सकता, सही है। दुनिया की हर सोसाइटी फैमिली को एज अ सोशल इंस्टीट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट देती है, ठीक है, इंपॉर्टेंस देती है। फिर हमारे दूसरे सोशल इंस्टीट्यूशन में एजुकेशन आ गया, मीडिया आ गया, रिलीजन आ गया, वर्क प्लेस आ गया, स्टेट आ गया, ठीक है। यानी कि ये सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। अब इस चीज को और थोड़ा फर्दर लेवल पे समझते हैं। एक्चुअल में फंक्शंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन से क्या होता है, हमारी functions of society, functioning of society develop होती है, ठीक है। यानी कि हमारे लिए इन सोशल इंस्टीट्यूशंस का फंक्शन करना बहुत ज़रूरी है कि ताकि हमारी सोसाइटी की फंक्शनिंग पॉसिबल हो सके, अदरवाइज हमारी सोसाइटी की फंक्शनिंग पॉसिबल नहीं हो पाएगी। अब देखिए, याद रखिएगा, <clears throat> हम मैम बहुत सारी एग्जाम्पल्स देते हैं, अभी मैं भी आपको एक थ्योरी से भी एग्जाम्पल दूंगा। एक गाड़ी होती है ना, एक कार होती है, कार के मुख्तलिफ कंपोनेंट्स होते हैं, उन कंपोनेंट्स के अपने अपने काम है। Like if you talk about engine, engine का अपना काम है, टायर का अपना काम है, हर इंस्टीट्यूशन का अपना काम है हमारे सोशल सोसाइटी के अंदर। जैसे अब बहुत सिंपल सी बात है, आपका इंजन बहुत अच्छा है लेकिन आपका टायर फ्लैट हो गया है, टायर फ्लैट हो गया, चलो भाई टायर फ्लैट भी नहीं, इम्बैलेंस हो गया, बैलेंस आउट हो गया। जो लोग गाड़ी चलाना जानते हैं उनको पता होगा अगर गाड़ी का टायर बबल कर रहा है या बैलेंस नहीं है उसमें प्रॉपरली, तो आप गाड़ी का इंजन कुछ भी हो जाए वो गाड़ी अजाब हो जाएगी आपकी ज़िंदगी के अंदर। उसी तरीके से सोसाइटी के सोशल इंस्टीट्यूशंस का भी खेल है। अगर सोसाइटी के सोशल इंस्टीट्यूशंस अप्रोप्रिएट तरीके से काम ना करें, कोई एक इंस्टीट्यूशन भी अप्रोप्रिएट तरीके से काम ना करे तो और दूसरे सारे सोशल इंस्टीट्यूशन सही से काम करते रहें तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। फैमिली लेट सपोज सही से काम कर रही है, रिप्रोडक्शन कर रही है, बच्चे बच्चे पैदा हो रहे हैं इस दुनिया के अंदर, लेकिन वो एजुकेट नहीं हो पा रहे, तो क्या हो जाएगा, इस धरती पर बोझ ही बढ़ेगा, होगा कुछ भी नहीं। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो ऑटोमेटिकली सोसाइटी के अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए सोसाइटी के सारे सोशल इंस्टीट्यूशन का अप्रोप्रिएट तरीके से काम करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं इस बात को थोड़ा सा आगे लेके चलता हूँ। हम कहते हैं society is just like a human body, हमने पहले से भी डिस्कस किया हुआ है इस थ्योरी को। और human body consist of organs, यानी कि ह्यूमन बॉडी जो है ऑर्गन्स के थ्रू डेवलप होती है, ठीक है। हमने कहा सोसाइटी, जैसे मैंने आपको गाड़ी की एग्जांपल दी, अब मैं उसी एग्जांपल के साथ एक इंटरलिंक एग्जांपल बिल्ड कर रहा हूँ कि सोसाइटी क्या है बेटा, एक ह्यूमन बॉडी की तरह से है, ठीक है। जब एक ह्यूमन बॉडी होती है वो मल्टीपल ऑर्गन से बिल्ड होती है, तो सोशल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं वो एक्ट करते हैं like organs of human body, यानी कि सोशल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं वो हमारी ह्यूमन बॉडी की तरह के ऑर्गन्स की तरह एक्ट करते हैं। अब जब हमने इसको ऑर्गन की तरह एक्ट करने वाली बात बोली तो हमें क्या समझ में आता है? हमें ये समझ में आता है कि भाई ये ऑर्गन्स भी फंक्शन करते हैं, ये भी फंक्शन करेंगे, ऑर्गन्स भी एक दूसरे से इंटरलिंक्ड एंड इंटरकनेक्टेड हैं, ये और ये आपके सोशल इंस्टीट्यूशंस भी इंटरलिंक्ड एंड इंटरकनेक्टेड हैं। It's a very simple phenomena कि society is just like a human body. Human body consist of different organs, okay? Organs used to function and all these organs are interlinked and interconnected with each other. आप लोग कुछ भी नहीं करें, हाथ में पेन होगा, पेन जमीन पे वो कॉपी पे रखते हैं, pens down please, pens down, slow server है, सर्वर है तुम्हारा, ऐसा लग रहा है, सही है। अब पेन को उठा लें, एक मरतबा एक काम करें, पेन को उठा लें, अब बोले पागल हो गया, याद नहीं, सही है। तो बहुत ही सिंपल सी बात है। ये जो मैंने प्रोसेस आपको बताया, लेट सपोज सिर्फ हम इस प्रोसेस की बात करते हैं, पेन को उठा लें रखा, मैंने बोला, आपके कानों ने सेंस किया इस चीज़ को, उसके बाद आपके दिमाग में मैसेज गया, दिमाग ने प्रोसेस किया और उसके बाद अपने हाथों को कहा कि भाई उठा ले मेरा भाई, सही है। तीन चार चीज़ें थी, तीन चार ऑर्गन्स थे जो काम कर रहे थे, ईयर्स, ब्रेन, हैंड्स, और इन तमाम चीज़ों को इंटरकनेक्ट कर रही थी आपकी नर्व्स, ऐसा ही है। आप सोचें अल्लाह ताला का हमें कितना एहसान अदा करना चाहिए, ये कितना बड़ा प्रोसेस है जो हमारा सेकंड्स के अंदर हो गया।
मेरा एक कुलीग है, उस बेचारे के साथ क्या हुआ, उसका एक्सीडेंट हो गया था, तो उसकी ऑपरेशन के अंदर उसकी जो नर्व्स थी ना वो मर-, सही से जुड़ी नहीं, कोई मसला हो गया। अभी रिसेंटली उसका ऑपरेशन हुआ है, अ, उसकी जो पता नहीं क्या कहते हैं उसको एग्जैक्टली क्या मैं वर्ड भूल गया। तो अब क्या है, उसको दो साल लगेंगे उसकी पाँव में जान आने के लिए, सही है। तो ये इतनी बड़ी कहानी है, कितनी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम, हम कभी अल्लाह ताला का हम भूल जाते हैं एहसान अदा करना, बट ये कितनी चीज़ें मै-, कितना मैटर करती है ये चीज़, ठीक है। तो अब हम इस सिनेरियो को और आगे लेके चलते हैं आ, और फर्दर लेवल पे इसको स्टडी करते हैं, ठीक है जी। तो हमारे, हमने क्या सीखा कि हमारे ऑर्गन्स जितने भी हैं वो सारे एक दूसरे से इंटरलिंक्ड और इंटरकनेक्टेड हैं और फंक्शन कर रहे होते हैं, सही है। अब ज़रा सोचो, अगर ये इंटरलिंक्ड और इंटरकनेक्टेड होते लेकिन फंक्शन नहीं कर रहे होते तो क्या होता, बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते, सही है। यानी कि इंटरलिंक्ड और इंटरकनेक्टेड होते लेकिन फंक्शन नहीं कर रहे होते तो बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते, या फिर आप वाइस वर्सा कर लो, ठीक है। यानी कि अपनी अपनी दुनिया में चल रहे होते, सही है, अपनी अपनी दुनिया में चल रहे होते तो प्रॉब्लम ज़्यादा फैल सकती थी, समझ रहे हैं मेरी बात, ठीक है। यानी कि अपनी दुनिया में चल रहे हैं, यानी कि एक दूसरे से इंटरलिंक्ड और इंटरकनेक्टेड नहीं है, ठीक है। अब मैं इस बात को आगे लेके चलता हूँ। इस थ्योरी को कहते हैं हम ऑर्गेनिक एनालॉजी, ठीक है। फंक्शनलिस्ट थ्योरी है। फंक्शनलिस्ट हमेशा से सोशल इंस्टीट्यूशंस को और आ, कोई बड़ा इंटरलिंक करते हैं और एक दूसरे के साथ, और इसके अलावा फंक्शंस की भी बहुत ज़्यादा बात करते हैं ये, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। अब एक और हमारी थ्योरी आती है जो बड़ा आगे हमें हेल्प आउट करेगी। जितनी भी थ्योरीज आपको मैं पढ़ा रहा हूँ ये बिल्कुल बेसिक की थ्योरीज हैं जो बड़ा आपको हेल्प आउट करेंगी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करने के लिए। इसका नाम है फंक्शनल फिट। फंक्शनल फिट क्या कहता है, there are three social institutions, एक है फैमिली, दूसरा है एजुकेशन, तीसरा है वर्क प्लेस, सही है। Family, education and work place, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, these three institutions are interlinked and interconnected with each other, सही है। यानी कि ये तीनों सोशल इंस्टीट्यूशंस एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हैं और इंटरकनेक्टेड हैं, सही है। अब जब मैंने कहा ये तीनों सोशल इंस्टीट्यूशंस एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड और इंटरकनेक्टेड हैं तो किस तरह से हैं? फैमिली अपना काम कर रही है, लाइक रिप्रोड्यूस कर रही है, प्राइमरी सोशलाइजेशन प्रोवाइड कर रही है, education system secondary socialization provide कर रहा है, एजुकेट कर रहा है लोगों को, work place economic provision provide करता है। क्या करता है बेटा? इकोनॉमिक प्रोविजन। यानी कि आपने फैमिली ने इंसान को पैदा किया, उसको प्राइमरी सोशलाइजेशन दी, उसको वैल्यूज एंड नॉर्म सिखाए, उसके बाद एजुकेशन सिस्टम में गया, उसने फर्दर तौर पे सीखा, मैक्रो वर्ल्ड को एनालाइज किया, एंड then आपका वर्क प्लेस उसकी उस एबिलिटी को पैसा कमाने का तरीका जरिया बनाता है।
इकोनॉमिक प्रोविजन प्रोवाइड करता है। अब ये जो इकोनॉमिक प्रोविजन है दरअसल फैमिली को सपोर्ट करता है, ऐसा ही है। ये इकोनॉमिक प्रोविजन दरअसल फैमिली को सपोर्ट करता है। कैसे सपोर्ट करता है कि भाई आपने जब कमाया तो एक्चुअली आपने फैमिली पर री इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। तो this is a beauty of functional fit model जो, जो ये कहता है these three institutions are closely interlinked and interconnected with each other, ठीक है। अब जब जब हम फैमिली का ताल्लुक शेयर करेंगे एजुकेशन के साथ, जब जब फैमिली का ताल्लुक हम वर्क प्लेस के साथ डिस्कस करेंगे तो हम इस फंक्शनल फिट की थ्योरी को जरूर डिस्कस कर रहे होंगे। सो, ये बात हमें समझना बड़ा ज़रूरी है कि ये जो फंक्शनल फिट का जो मॉडल है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट मॉडल है हमारी फर्दर स्टडीज़ के लिए, ठीक है जी। इसके बाद I hope आप लोगों को यहाँ तक ऑर्गेनिक एनोलॉजी समझ में आ गया होगा और आप लोगों को फंक्शनल फिट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम फर्दर आगे बढ़ते हैं। आज अब जाकर हम फैमिली की डेफिनेशन को आपसे डिस्कस करते हैं, फैमिली की डेफिनेशन को। नहीं जी, अब आप लोगों की डेफिनेशन के बाद अब एक छोटी सी चीज अंडरस्टैंड करते हैं कि definition of the family given by Murdock, ठीक है। मर्डॉक हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरिस्ट हैं जो कि दरअसल फंक्शनलिस्ट हैं, ठीक है। हम आज डिस्कस करेंगे Murdocks's Definition of the family, ठीक है, जो कि एक फंक्शनलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू को फॉलो करती है, ठीक है। अब, अब इस चीज को समझते हैं कि म-, मैंने एक्चुअली क्या किया है कि मर्डॉक की पूरी डेफिनेशन को, अ, पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है ताकि आपके लिए समझना काफी आसान हो जाए, ठीक है। ये बात जहन में रखनी है, चूंकि ये फंक्शनलिस्ट हैं तो बहुत सारे आइडियाज कंजर्वेटिव भी होंगे। फंक्शनलिस्ट जो है एक मॉडर्निस्ट थ्योरी है और मॉडर्निस्ट थ्योरी के बारे में हमें इतना पता है कि मॉडर्निस्ट थ्योरी जो होती है वो काफी हद तक क्या होती है, वो कंजर्वेटिव होती है। क्या होती है वो? कंजर्वेटिव। अब कंजर्वेटिव थ्योरी का मतलब क्या होता है? जो फिक्स स्टीरियोटिपिकल आइडियाज को सपोर्ट करती है। अब आपके दिमाग में ये बात जरूर आनी चाहिए, अगर नहीं आ रही तो आनी चाहिए कि भाई ये जो अंकल बात कर रहे हैं ये हंड्रेड परसेंट तो बात सही नहीं है। There are some variation out of it, there are so many variations out of it कि भाई सर ने जो बात की, चलें जी पहली बात को डिस्कस करते हैं। इन्होंने कहा अडल्ट्स ऑफ बोथ सेक्सेस। अब बोथ सेक्सेस का मतलब यानी कि इसका मतलब ये स्टीरियोटिपिकल हैं और बाइनरी एक्सप्लेनेशन ऑफ जेंडर को सपोर्ट करें। It means he is following the male and female idea, male and female idea. अब भाई दुनिया के अंदर बोथ सेक्सेस की फैमिली तो नहीं होती, हो सकता है बहुत सारी फैमिली सिंगल पेरेंट फैमिलीज हो, हो सकता है बहुत सारी फैमिलीज जो होती हैं वो गे एंड लेस्बियन फैमिलीज हो। तो सर ने एक्चुअल के अंदर यहां पर इस आइडिया को फॉलो नहीं किया, उन्होंने एक conservative definition of the family को सपोर्ट किया। अब मैं इस बात को थोड़ा सा आगे लेके चलता हूं, यानी कि उनका पहला आर्गुमेंट था अडल्ट्स ऑफ बोथ सेक्सेस, फिर उसके बाद क्या था लिविंग टुगेदर, यानी कि दो सेक्सेस के लोग साथ साथ रह रहे हों। क्या रह रहे हों? साथ साथ। अब हमने देखा कि पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारी फैमिलीज ऐसी, ऐसी हैं जिसके अंदर, अ, हस्बैंड और जो वाइफ हैं वो साथ नहीं रह रहे होते, they are living apart, they are living apart.
लाइक बहुत सिंपल सी बात है, we are having a relationship which we used to call it a, uh, living apart together, living apart together. Why is this so? Uh, इसकी वजह ये होती है कि, uh, बहुत सारी हमारी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो गई है, ठीक है, स्काइप आ गया, व्हाट्सएप कॉल्स होती हैं, तो हम एक दूसरे से दूर रह कर भी पास रहते हैं, सही है। सो इट मीन्स कि भाई इनकी मर्डॉक की जो ये बात है कि लिविंग टुगेदर, ये बात भी आज की सोसाइटीज पे रेलेवेंट इतनी ज़्यादा नहीं होती है। फिर इसके बाद कहते हैं, इन्होंने क्या कहा, adults of both sexes living together having socially approved sexual relationship, ठीक है, यानी कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि सोसाइटी के अंदर सेक्सुअल रिलेशनशिप के लिए सोशल अप्रूवल रिक्वायर्ड है। बाकी आप लोग ज़्यादा बेहतर जानते हैं मुझसे इस हवाले से, ठीक है, कि हमारी सोसाइटीज़ में सोशल अप्रूवल कितनी चाहिए, ठीक है, आज की सोसाइटीज़ में सोशल अप्रूवल किस हद तक चाहिए फॉर द सेक्सुअल रिलेशनशिप, ठीक है। अब इनकी एक्सप्लेनेशन के मुताबिक सोशल अप्रूवल इज रिक्वायर्ड। बाकी आप अगर रिलीजन के हिसाब से भी निकाह का कॉन्सेप्ट देखते हैं तो एक्चुअली वो क्या कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट ही यही है कि आप, अ, सब लोगों को बता दें कि भाई now these two people are living together and will be living together and are they they must be having some sort of sexual relationship, so we need to accept this thing. तो मर्डॉक भी काफी हद तक कंजर्वेटिव आइडियाज रख रहा है कि social approval is required for sexual relationship. But in post modern societies हम ये बात देखते हैं कि दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा लिव इन रिलेशनशिप्स बढ़ रही हैं, कोहैबिटेशन बढ़ रहा है। तो अब क्या है, इट मीन्स कि there is there are so many things linked with diversity, there are so many things linked with diversity, ठीक है जी, कि डाइवर्सिटी के हवाले से बहुत सारी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, तो कंजर्वेटिव डेफिनेशन को फॉलो करना काफ़ी मुश्किल हो गया है। अब यानी कि आप दोबारा लेते हैं मर्डॉक की डेफिनेशन को, तो कहते हैं कि adults of both sexes living together having socially approved sexual relationship और हैविंग किड्स ओन और अडॉप्टेड, यानी कि उनके पास बच्चे भी हों ओन और अडॉप्टेड। जबकि हम दुनिया में देख रहे हैं कि over the period of time child free culture बढ़ता हुआ जा रहा है। चाइल्ड फ्री कल्चर का मतलब क्या होता है कि बच्चों के बगैर रहने का कॉन्सेप्ट बढ़ता जा रहा है, बिकॉज बहुत सारी सोसाइटीज के अंदर बच्चे एक इकोनॉमिक लाइबिलिटी कंसिडर किए जाते हैं या लीगल लाइबिलिटी कंसिडर किए जाते हैं या सोशल लाइबिलिटी कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। There are so many factors, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ था आप लोगों के साथ, पुश और पुल फैक्टर्स होते हैं जो बच्चों को, जो फैमिलीज के अंदर पर्टिकुलरली फीमेल्स को इस बात पे इनकरेज कर रहे हैं कि don't go for any reproduction process, ठीक है जी। फिर हमारे पास नेक्स्ट एलिमेंट देते हैं हैविंग इकोनॉमिक प्रोविजन, यानी कि भाई फैमिली का कमा के देना भी बहुत ज़रूरी है। मगर हम देखते हैं कि आज की सोसाइटीज़ में बहुत सारी स्टेट्स ऐसी हैं जो दरअसल क्या करती हैं, वो अपने बच्चों, अपने लोगों को, वेलफेयर स्टेट्स होती हैं, वो अपने लोगों को क्या करती हैं, वो अपने लोगों को इकोनॉमिक सपोर्ट भी प्रोवाइड करती हैं, अनएम्प्लॉयमेंट स्टाइपेंड देती हैं, ठीक है। So we can say this thing कि the definition of the family given by the Murdock is one of the conservative definition. It's more about the modernist societies, it's more about the industrial society, not linked with the new liberal postmodern societies. जो आज की सोसाइटीज हैं, ग्लोबलाइज सोसाइटीज हैं, इनमें फैमिली की डेफिनेशन बहुत डिफरेंट है जो कि हमारे मर्डॉक अंकल ने हमें दी थी, सही है। अच्छा जी, अब इस बात को जरा आगे जाके समझते हैं। देखें जी, मर्डॉक की डेफिनेशन ये रही। इन्होंने कहा अडल्ट्स ऑफ बोथ सेक्सेस, सही है। It means he is talking about heterosexual marriages. Heterosexual marriages का मतलब होता है बेटा, हेट्रोसेक्सुअल रिलेशनशिप का मतलब होता है मेल और फीमेल रिलेशनशिप। अपने पास अगर कॉपी करना चाहो तो इस बात को मेंशन कर लेना। हेट्रोसेक्सुअल रिलेशनशिप का मतलब होता है मेल और फीमेल रिलेशनशिप। अब दूसरी तरफ क्या कहते हैं, हम इसको इवैल्यूएट कैसे कर सकते हैं? Existence of homosexual relationships, like state support करती है इस चीज को, गे एंड लेस्बियन मैरिजेस को बहुत सारी सोसाइटीज में, जिसको हम सिविल पार्टनरशिप्स का भी नाम देते हैं। अभी मैं आगे जाके आपको समझाऊंगा सिविल पार्टनरशिप डेवलप कैसे होती है, होता क्या सिलसिला है इसके अंदर। तो अब क्या हुआ, मर्डॉक की जो डेफिनेशन है हम उसको अपोज करेंगे होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप से और सिंगल पेरेंट फैमिलीज के साथ, कि बहुत सारी फैमिलीज ऐसी होती हैं जो कि सिंगल पेरेंट होती हैं, तो हमारी मर्डॉक की डेफिनेशन उसमें फुलफिल नहीं होती, ठीक है जी। यानी कि मैं साथ साथ मर्डॉक की डेफिनेशन को इवैल्यूएट करता हुआ आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है जी। फिर हम आगे बढ़ते हैं, मर्डॉक में दूसरी बात की लिविंग टुगेदर की, ठीक है। लिविंग टुगेदर का मतलब होता है सोशलाइजेशन, ठीक है। Evaluation में हम लैट रिलेशनशिप्स की बात करते हैं, लिविंग अपार्ट टुगेदर की बात कर सकते हैं, जो मैंने आप लोगों से भी एग्जांपल में डिस्कस किया था कि बहुत सारे लोग जो होते हैं वो दूर रहकर भी साथ होते हैं। इसके अलावा इकोनॉमिक एलिमेंट की वजह से, यानी कि पैसे कमाने के लिए, जॉब्स की वजह से लोग दूसरी कंट्रीज में रह रहे होते हैं, दूसरी सोसाइटीज़ में रह रहे होते हैं, और एजुकेशन पर्पस के लिए भी बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं। तो अब क्या हुआ कि फैमिली के लिए ज़रूरी नहीं है कि सब लोग एक साथ रह रहे हों, फैमिली में लोग अलग-अलग रह सकते हैं। फैमिली में लोग ज़रूरी नहीं एक साथ रह रहे हों, फैमिली में लोग अलग-अलग रह सकते हैं, ठीक है जी। फिर इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, थर्ड एलिमेंट जो उन्होंने कहा having socially approved sexual relationship. तो भाई इस बात की बहुत सारी एग्जाम्पल्स हमारे पास मौजूद हैं। भाई देखें, social approval of sexual relationship का मतलब है कि मैरिज एग्जिस्ट करती हो। क्या एग्जिस्ट करती हो? मैरिज एग्जिस्ट करती हो। लेकिन आज की सोसाइटीज में हम देख रहे हैं कि बहुत सारी सोसाइटीज के अंदर अगर हम इस बात को इवैल्यूएट करें तो इसका मतलब क्या है कि बर्थ्स आउटसाइड द मैरिजेज हो रही हैं, टीन एज प्रेगनेंसीज का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। बर्थ आउटसाइड द मैरिजेस के बाद क्या होता है, टीन एज प्रेगनेंसीज होती हैं, तो जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि भाई having socially approval, social approval of the marriage is declining, social approval of the marriage of the sexual relationship is declining. I hope यहां तक समझ में आ गया होगा।
आगे बढ़ते हैं। जब हम इस चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं, नेक्स्ट एलिमेंट है हैविंग किड्स ओन और अडॉप्टेड। ये हमने पहले भी अभी डिस्कस किया, यानी कि रिप्रोडक्शन फंक्शन की बात कर रहे हैं, रोल ऑफ द फैमिली की बात कर रहे हैं। evaluation में हम वही वाली बात करेंगे, चाइल्ड फ्री एटीट्यूड, कि over the period of time child free attitude बढ़ता जा रहा है, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हो गई हैं। पहले क्या था कि बहुत सिंपल सी बात है भाई, बहुत सारे दुनिया में आर्टिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने शादियां नहीं की but they are having kids, तो उन्होंने क्या किया, टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए बच्चे पैदा कर ली, ठीक है। So if you move forward, so economic provision की बात की आपके Murdock ने, और evaluation में हम बात करेंगे स्टेट सपोर्ट की, स्टाइपेंड प्रोग्राम्स की, ठीक है। तो यहाँ तक हम कह सकते हैं कि हमारी जो Murdock की डेफिनेशन थी वो कंजर्वेटिव थी और हमारी सोसाइटीज़ बहुत डाइवर्सिफाइड हो चुकी हैं। अब थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं। <clears throat> यहाँ तक आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोई मसला यहाँ तक? I hope the things, the concepts are clear, ठीक है। अच्छा जी, अब मैं इस चीज़ को आगे लेके चलता हूँ।